BBC Duniya में आज देखिए, कोरोना महामारी की दूसरी लहर बच्चों पर भी भारी। भारत समेत दुनिया के कई देशों में इस बार बच्चे भी आ रहे हैं खतरनाक कोरोना वायरस की चपेट में। कई गंभीर रूप से हो रहे हैं बीमार तो कईयों की जा रही है जान। आखिर पिछले साल संक्रमण से लगभग सुरक्षित रहे बच्चे इस लहर में क्यों बन रहे हैं शिकार और कैसे हो सकता है उनका बचाव? BBC Duniya में आपका स्वागत है, मैं हूं Vidit मेहरा। कोरोना की इस नई लहर के बच्चों पर होते प्रभाव की होगी चर्चा कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर उत्तर प्रदेश में रविवार को लॉकडाउन की घोषणा। दिल्ली में पिछले 24 घंटों में 19,000 से ज्यादा केस और भारत में 2,17,000 से भी ज्यादा नए कोरोना मामले। ब्रिटेन में रह रहे भारत के भगोड़े हीरा व्यापारी नीरव मोदी के भारत प्रत्यर्पण को ब्रिटेन की सरकार ने दी मंजूरी। नीरव मोदी अगले 14 दिनों में कर सकते हैं आदेश के खिलाफ हाईकोर्ट में अपील। अमेरिका के इंडियानापोलिस शहर में एक शख्स ने अंधाधुंध फायरिंग कर ली 8 लोगों की जान, 7 लोग जख्मी। पुलिस के मुताबिक बाद में हमलावर ने खुद को भी मारी गोली। फायरिंग का मकसद अभी साफ नहीं। हांगकांग में कई लोकतंत्र समर्थक कार्यकर्ताओं को सजा सुनाए जाने के फैसले की दुनिया भर में आलोचना। अरबपति मीडिया टाइकून जिमी लाई को भी 14 महीने की कैद। साल 2019 में लोकतंत्र समर्थक रैलियों में हिस्सा लेने के आरोप में सुनाई गई सजा। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। एक साल पहले जब दुनिया भर में कोरोना महामारी फैली थी तो हर उम्र के लोग इससे प्रभावित हुए थे, लेकिन पहली लहर में बच्चों पर ज्यादा असर नहीं पड़ा था। विशेषज्ञों की राय थी कि बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा होने की वजह से वायरस उन्हें उतना प्रभावित नहीं कर पाया था। लेकिन दूसरी लहर में नवजात शिशुओं से लेकर 5 साल और बड़ी उम्र के बच्चे भी वायरस से संक्रमित हो रहे हैं। आज कवर स्टोरी में हम बताएंगे कि पिछले साल के मुकाबले इस साल ऐसा क्या बदला है कि बच्चे भी हो रहे हैं बीमार और उन्हें इस जानलेवा वायरस से बचाया कैसे जा सकता है। कोरोना महामारी को एक साल से ज्यादा हो गया है और भारत खतरनाक दूसरी लहर की चपेट में है। इस बार वायरस पहले से ज्यादा तेजी से फैल रहा है और लोगों की जान ले रहा है। लेकिन एक और बात जो इस वेव में देखी जा रही है वो है बच्चों का वायरस से संक्रमित होना। ऐसा ही ट्रेंड दक्षिण अमेरिकी देश ब्राजील में भी देखा जा रहा है, जो संक्रमितों की संख्या के लिहाज से तीसरा सबसे ज्यादा प्रभावित देश है। महामारी की शुरुआत से अब तक ब्राजील में एक साल से कम के 1300 बच्चे वायरस की वजह से जान गंवा चुके हैं। बीबीसी संवाददाता नतालिया पसारिनो देश के पूर्वोत्तर में बने बच्चों के एक आईसीयू में पहुंची। इस रिपोर्ट के कुछ हिस्से आपको विचलित कर सकते हैं।
एक कोमल स्पर्श, एक मीठी आवाज, लेकिन कोई परिचित चेहरा नहीं। संक्रमण के डर से यहाँ किसी को आने की इजाजत नहीं। डॉक्टर और नर्स ही इन बच्चों का ख्याल रख रहे हैं। हॉस्पिटल स्टाफ ने तो अपने पैसों से फोन और टैबलेट तक खरीदे हैं ताकि बच्चों के माता-पिता कम से कम उनका हाल जान सकें। ये माँ फिलहाल अपने नवजात बच्चे के इससे ज्यादा करीब नहीं जा सकती।
Tem sido um imenso desafio.
ऐसे वक्त में जब माता पिता आईसीयू में नहीं आ सकते, हमारे लिए चुनौती बढ़ जाती है। सिर्फ फ़ोन पर बात हो पाती है। ऐसे में उनको ये समझाना बेहद मुश्किल हो जाता है कि उनका बच्चा सीरियस कैसे हो गया या फिर कुछ मामलों में उसकी मौत कैसे हो गई।
Algumas vezes pode evoluir a um óbito.
लूकस एक साल के थे जब संक्रमित हुए। उनकी मां जेसिका उन्हें बुखार और सांस की तकलीफ के साथ अस्पताल लेकर आई। परेशान मां ने कोरोना टेस्ट के लिए कहा।
O médico disse assim, não, deve... É...
डॉक्टर ने मुझसे कहा कि घबराओ मत, कोरोना टेस्ट कराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये तो बस गले में मामूली सी खराश है।
कुछ हफ्तों बाद लूकस की हालत बिगड़ी तो उन्हें आईसीयू में भर्ती कराया गया, लेकिन तब तक देर हो गई थी।
मुझे अब भी लगता है कि कोविड टेस्ट होने से मेरा बच्चा बच सकता था, क्योंकि तब उसे सही इलाज मिला होता। लेकिन डॉक्टर टेस्ट नहीं चाहते थे। उन्होंने अपने ही दिमाग से उसकी बीमारी का अंदाज़ा लगा लिया।
Achou por achismo.
Coronavirus से मरने वाले बच्चों के मामले में ब्राजील दुनिया भर में सबसे आगे है। अमेरिका के मुकाबले ब्राजील में एक साल से कम उम्र के बच्चों की 22 गुना ज्यादा मौत हुई है।
Why are there more?
बाकी दुनिया के मुकाबले ब्राजील में कम उम्र के बच्चों की इतनी मौत क्यों हो रही है?
Temos um problema grave.
हम मामलों की पहचान की समस्या से जूझ रहे हैं। हम सामान्य आबादी के ही पर्याप्त टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। बच्चों के टेस्ट तो और कम हैं। संक्रमण का पता लगने में देरी होने पर इलाज में भी देरी होती है, तो जब तक वो गंभीर रूप से बीमार नहीं हो जाते, बीमारी का पता ही नहीं चलता।
Vou identificá-los quando eles estão graves.
इस अस्पताल में मौजूद बच्चों ने अपनी पहली जंग जीत ली है। उन्हें आईसीयू बेड और सही इलाज मिल पा रहा है, पर अपने माता-पिता से मिलने के लिए इन्हें इंतजार करना होगा।
इस मामले में टीकाकरण भी बड़ा मसला है, क्योंकि अभी सिर्फ 16 साल से ऊपर के लोगों को ही वहां टीका लगाया जा रहा है। हालांकि अमेरिका में 12 से 15 साल के बच्चों पर किए गए फाइजर बायोएनटेक के ट्रायल के नतीजे सकारात्मक आए हैं। अब फाइजर ने अमेरिकी दवा नियामक से किशोरों को टीका लगाने की इजाज़त मांगी है। मॉडर्ना भी 6 महीनों से लेकर 17 साल तक के बच्चों पर दो परीक्षण कर रहा है। हालाँकि वयस्कों में खून के थक्के बनने की शिकायतों के बाद एस्ट्राजेनेका का ऐसा ही एक ट्रायल रोक दिया गया है। पर भारत में बच्चों के बीच बढ़ते संक्रमण की वजह क्या है, यही जानने के लिए बीबीसी संवाददाता वंदना ने बात की दिल्ली में एम्स के कोविड सेंटर के चेयरमैन डॉक्टर अंजन त्रिखा से और सबसे पहले पूछा कि पहली वेव में भारत में बच्चों पर कोरोना का कोई खास असर नहीं था, दूसरी वेव में उनके प्रभावित होने की वजह क्या है।
ये इस बार इस ऐसा हो रहा है क्योंकि एक तो ये जो स्ट्रेन है, अब ये जो नए स्ट्रेन से हम इन्फेक्ट हो रहे हैं, ये ज़्यादा इन्फेक्शियस है, ये ज़्यादा एक दूसरे को फैलता है। और दूसरी बात यह है कि बच्चे, हमने थोड़ा सा अपना जो प्रिकॉशंस थे कम कर दिए हैं। अब बच्चे बाहर जाने लग गए हैं, बच्चे मिलने लग गए थे, खेलने लग गए थे, तो उस कारण ये बच्चों को इन्फेक्ट ज़्यादा कर रहा है। और बच्चे दूसरी बात ये होती है कि बच्चे सिम्टम नहीं दिखाते ज़्यादा, वो कैरियर हो जाते हैं। इन तो इसलिए वो एक बच्चा दूसरे बच्चे के साथ खेलता है, वो कैरियर है बट खेलता रहता है, उसे बुखार नहीं होता है, तो इसलिए वो दूसरे बच्चे को भी हो जाता है। ऐसा है कि पहले तो अगर माँ बाप कोई भी पॉजिटिव आ गया है तो बच्चे भी पॉजिटिव हो सकते हैं, बट बच्चों को सिम्टम नहीं हो सकते हैं। ये ये याद रखना ज़रूरी है। ये बिल्कुल नॉर्मल है हमारे घर में कि अगर मैं बीमार हो गया, हमारी वाइफ बीमार होगी, हम अपने बच्चे को अपने दादा दादी नाना नानी के घर भेज देते हैं। हम ये नहीं सोचते हैं कि वो बच्चा को सिम्टम नहीं है बट वो पॉजिटिव है और जाके दादा दादी के गले मिलेगा और उनको इन्फेक्ट कर देगा। बच्चे को फिर भी सिम्टम नहीं आएंगे, दादा दादी को आ जाएंगे, तो वो इसलिए इन्फेक्टर हो जाता है। बच्चों में वैक्सीनेशन अभी नहीं आया है और अगले एक आधे दो तीन साल में नहीं आएगा। बच्चों को वैक्सीन देने के लिए बहुत स्ट्रिंजेंट गाइडलाइंस हैं। तो हमें ये करना है कि बच्चे जो सिम्टोमेटिक हैं, बच्चे जिनको खांसी, जुकाम, बुखार, गला खराब है, और उनको हम टेस्ट करा लें। अगर बच्चे को टेस्ट करा लेंगे तो वो पॉजिटिव पकड़ा जाएगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर बच्चे का कांटेक्ट आया तो उसको आइसोलेट कर दें और फिर उसको टेस्ट करा लें अगर सिम्टम आए तो। तो बच्चों का भी टेस्ट कराना अगर सिम्टम है तो ज़रूरी हो गया है। वही हम हमें बचा पाएगा कि बच्चे एक घर से दूसरे घर तक ये ना पहुंचाएं। आज के दिन तो मैं कह रहा हूँ कुछ नहीं खोलना चाहिए, बिल्कुल लॉकडाउन कर देना चाहिए। मैं एक इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, ना ही मैं फाइनेंस में विश्वास रखता हूँ, बट मुझे ये पता है जो आज के दिन की हालात हैं दिल्ली में या महाराष्ट्र में या पूना में, आज के दिन लॉकडाउन करना बड़ा ज़रूरी हो गया है। बेशक छोटा सा लॉकडाउन हो, एक जगह का लॉकडाउन हो, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा फैलेगा। आज से तीन हफ्ते पहले मेरे पास सिर्फ 28 मरीज थे, आज मेरे पास साढ़े तीन सौ मरीज हैं। तो इसलिए ये फैलता रहेगा। किसी तरह का स्ट्रिक्ट एक्शन गवर्नमेंट को लेना पड़ेगा। स्कूल तो दूर की बात है।
तो डॉक्टरों की सलाह है कि अब और ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है। BBC Duniya में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दिखाएंगे अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे वाले इलाकों में पहुंची बीबीसी की टीम। तो BBC Duniya में अभी है बहुत कुछ बाकी, बने रहिए हमारे साथ। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Vidit मेहरा। अमरीकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि 9/11 आतंकी हमले की 20वीं बरसी तक सभी अमरीकी सैनिक अफगानिस्तान से चले जाएंगे। इस ऐलान से जितने जवाब मिले हैं उससे कहीं ज्यादा सवाल खड़े हुए हैं। सबसे बड़ा सवाल यही है कि बुरी तरह विभाजित इस देश में रह रहे लाखों आम अफगानियों का क्या होगा। बल्ख प्रांत के कुछ हिस्सों समेत तमाम इलाकों पर अब भी तालिबान का कब्जा है। देखिए बल्ख से बीबीसी संवाददाता सिकंदर किरमानी की ये रिपोर्ट।
उन्हें लगता है कि ये उनकी जीत है। अमरीकी सैनिक अफगानिस्तान छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं और तालिबान कथित इस्लामी सरकार बनाने का वादा कर रहा है। लेकिन इस बीच लाखों आम अफगानियों का क्या भविष्य है, ये जानने के लिए हमें तालिबानी इलाके का खास एक्सेस मिला। हम सुबह जल्द ही उत्तरी शहर मज़ार शरीफ से निकल गए। एक समय ये प्रांत बेहद स्थिर माना जाता था, लेकिन अब ये सबसे हिंसक जगहों में से एक है।
We're just around half an hour's drive outside the main city, already Taliban territory.
मज़ार शरीफ से निकलकर आधे घंटे में हम तालिबान के नियंत्रण वाले इलाके में पहुंच गए। वहां तालिबान ने शक्ति प्रदर्शन का इंतजाम कर रखा था। उनका हिंसक विद्रोह अब तक दसियों हजार जानें ले चुका है। इन नाकों के जरिए चरमपंथी अपनी सत्ता का दम दिखाते हैं।
And where's the government control?
सरकारी सेना मुख्य बाजार तक ही है। हमारे मुजाहिदीन लड़ाकों की वजह से वो अपना ठिकाना नहीं छोड़ सकते।
इस साल अमरीकी सैनिक निकल जाएंगे, लेकिन यहां हो रही जंग शायद जारी रहेगी। तालिबान और अफगान सरकार के बीच वार्ता से अब तक ज्यादा कुछ हासिल नहीं हुआ है।
हम शांति के लिए बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन जिहाद के लिए भी हम उतने ही तैयार हैं।
For the past
बीते एक साल से आप अमरीकियों के खिलाफ नहीं बल्कि अफगान लोगों और दूसरे मुसलमानों के खिलाफ ही लड़ रहे हैं।
सरकार के साथ हमारी समस्या है कि हम इस्लामी तंत्र कायम करना चाहते हैं। जब तक वो हमारी मांगे नहीं मान लेते, हमारा जिहाद जारी रहेगा।
हाजी हिकमत बल्ख प्रांत के इस हिस्से में तालिबान के शैडो मेयर हैं। उन्होंने हमें इस इलाके का दौरा कराया।
one class one, there are girls.
1990 के दशक में तालिबान ने लड़कियों की तालीम पर रोक लगा दी थी। दूसरे हिस्सों से भी यही खबरें हैं कि वो बड़ी लड़कियों को स्कूल नहीं जाने देते, लेकिन यहाँ वो तालीम के समर्थन में हैं। ये स्कूल सरकारी खर्च पर चलता है, लेकिन इसकी निगरानी तालिबान के हाथ में है।
इस्लाम में लड़के और लड़कियों दोनों की तालीम ज़रूरी है। ये हमसे सिर्फ हिजाब पहनने को कहते हैं, ये भी इस्लाम का हिस्सा है। इन्होंने स्कूल में हम पर कोई रोक नहीं लगाई।
स्थानीय सूत्रों ने हमें बताया कि तालिबान ने पाठ्यक्रम से कला और नागरिकता को हटाकर इस्लामी विषय जोड़ दिए हैं। इसके अलावा वो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम के पक्ष में भी हैं। तालिबान हमें अपनी सकारात्मक छवि दिखाना चाहता था। पूरे दौरे के दौरान वो हर वक्त हमारे साथ रहे। स्थानीय बाजार में हमने जिन लोगों से बात की, उन्होंने तालिबान का समर्थन करते हुए कहा कि उनकी वजह से ही वहां सुरक्षा है। लेकिन बाद में हमें बताया गया कि दाढ़ी बनाने पर लोगों को पीटा जाता है और गाने सुनने पर उनके स्टीरियो तोड़ दिए जाते हैं। अफगान शहरों में रहने वाले कई लोगों को लगता है कि तालिबान 1990 के दौर के क्रूर इस्लामिक शासन को वापस लाना चाहता है। क्या आपको लगता है कि उस समय आपने गलतियां की और अब चीजें अलग होंगी?
چې طالب او پخوانی اوسنی
पहले का तालिबान और अब का तालिबान दोनों समान हैं। फर्क बस इसके सदस्यों में आया है। कुछ लोग सख्त हैं तो कुछ शांत।
لږ نرم وي.
तालिबान पर सत्ता के बंटवारे के लिए सहमत होने का कूटनीतिक दबाव है। अब तक तालिबान ने समझौते के लिए खास दिलचस्पी नहीं दिखाई है। ऐसे में यहाँ शांति की कीमत का मतलब होगा तालिबान की और मांगें मान लेना।
तालिबानी नेताओं ने बीबीसी से खास बातचीत में कहा था कि अमेरिका के सैनिकों की वापसी का फैसला उनकी जीत और अमेरिका की हार है। वहीं अमेरिका ने जोर देकर कहा कि भले ही उसके सैनिक अफगानिस्तान से चले जाएंगे, लेकिन वो वहां शांति बहाली के लिए अफगान सरकार को सहयोग देता रहेगा। और BBC Duniya में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दिखाएंगे प्रिंस फ़िलिप से मिल चुकी एक भारतीय लड़की ने बीबीसी से बांटी यादें। तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्वागत है आपका BBC Duniya में, मैं हूं Vidit Mehra. Duke of Edinburgh Prince Philip को शनिवार को दफन किया जाएगा। 9 अप्रैल को 99 साल की उम्र में उनका निधन हो गया था। जीवन भर उन्होंने अनगिनत कार्यक्रमों में हिस्सा लिया। साल 2007 में उन्होंने वेस्ट यॉर्कशायर के ब्रैडफोर्ड में महारानी के साथ एक हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया था। इस दौरान सैकड़ों श्रद्धालु वहां मौजूद थे। इनमें दिशा जोशी भी थी, जिनकी उम्र उस वक्त सिर्फ 9 साल थी। बीबीसी संवाददाता शबनम महमूद से बात करते हुए दिशा ने उस दिन को याद किया।
ईमानदारी से कहूँ तो ये बहुत रोमांचक था। मैं सुबह लगातार अभिवादन करने की प्रैक्टिस कर रही थी।
नौ साल की उम्र में दिशा जोशी ने महारानी और प्रिंस फिलिप को फूलों का गुलदस्ता पेश किया था। अब वो तेईस साल की हैं, मगर उन्हें सब कुछ याद है।
Normally, I would absolutely dread getting out of bed. However, this morning I was
वैसे मुझे सुबह बिस्तर छोड़ना बुरा लगता था, लेकिन उस सुबह मैं महारानी और प्रिंस फिलिप से मिलने को लेकर बहुत रोमांचित थी। तो मैं छह बजे ही उठ गई और वो लहंगा पहन लिया जो माँ और दादी ने मेरे लिए चुना था। पर्पल रंग का वो सुंदर लहंगा मेरी विरासत और संस्कृति की झलक था। मैं तैयार हुई, फिर बाल बनाए और मुझे एक बार के लिए थोड़ा मेकअप करने का भी मौका मिला।
year old, absolutely loved getting my hair done, uh, allowed to wear a little bit of makeup for once.
ये मई 2007 की बात है जब प्रिंस फिलिप अपनी पत्नी महारानी के साथ ब्रेडफोर्ड के लक्ष्मी नारायण मंदिर का आधिकारिक रूप से उद्घाटन करने आए थे।
The atmosphere was relatively split, I would say.
वहाँ का माहौल दो तरह का था, जैसे कि मेरे जैसे कम उम्र के लोग बहुत रोमांचित थे, जबकि बड़े लोग थोड़े नर्वस थे और इस काम में जुटे हुए थे कि सब काम सही तरीके से हों, सलीके से हों।
Make sure everything was done correctly and everything was prim and proper.
शाही जोड़े ने सैकड़ों श्रद्धालुओं और पदाधिकारियों से मुलाकात करने के साथ ही कुछ हिंदू रीति रिवाज भी निभाए।
When she actually entered
मंदिर में जाने से पहले महारानी ने अपने जूते उतारे। मुझे ये बहुत अच्छी बात लगी क्योंकि इससे पता चलता है कि वो हिंदू और एशियाई लोगों की संस्कृति से वाकिफ हैं। जो लोग ब्रिटेन को लेकर देशभक्त होने के साथ साथ अपनी भारतीय संस्कृति पर भी गर्व करते हैं, मुझे अच्छा लगता है। महारानी और प्रिंस फिलिप उनके बीच की खाई को पाटने वाली एक तरह से पहली पीढ़ी है।
Indian cultures.
दिशा कहती हैं कि उन्हें वो दिन हमेशा याद रहेगा और उनकी तस्वीर ब्रेडफोर्ड के उनके घर पर शान से लगी हुई है।
वहीं ब्रिटेन में प्रिंस फिलिप के अंतिम संस्कार की तैयारियाँ लगभग पूरी हो चुकी हैं। बकिंघम पैलेस ने उन 30 लोगों की लिस्ट जारी कर दी है जो ड्यूक ऑफ एडिनबरा के विंडसर में होने वाले अंतिम संस्कार में शामिल हो सकेंगे। कोरोना की वजह से अंतिम संस्कार में ज्यादा लोगों को नहीं बुलाया गया है। तो कार्यक्रम में आज बस इतना ही।